नमस्कार दोस्तों, एक बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुआ है brics से रिलेटेड। आपको पता होगा जो brics देश हैं जिसमें पांच देश आते हैं, ब्राजील, रशिया, इंडिया, china और साउथ अफ्रीका। तो इन पांच देश के द्वारा एक bank बनाया गया था जिसका नाम है new development bank. तो अभी तक यही पांच देश थे जो कि इसका मेंबर थे। पहली बार new development bank ने तीन नए मेंबर्स को शामिल किया है। स्पेसिफिकली ध्यान दिया जा रहा है यहां पर बांग्लादेश के ऊपर। Bangladesh joins New Development Bank as its member और इसके अलावा भी दो मेंबर जुड़े हैं, that is U A E और उरुग्वे। तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या, आखिरकार क्या जरूरत पड़ी कि यहां पर new development bank को जो नए मेंबर्स हैं उसको शामिल करना पड़ गया। क्या ये पहले से तैयारी चल रही थी, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो सिंपली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना है और वहां पर जाकर आप हमारे जितने भी कोर्सेज हैं उसको अवेल कर सकते हैं। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहाँ पर हो क्या रहा है, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर जो new development bank है उनका एक्सटेंसिव मेंबरशिप एक्सपेंशन प्रोग्राम चल रहा था, ठीक है। तो इस प्रोग्राम के तहत वो चाहते थे कि और कुछ मेंबर्स इस bank के साथ जुड़ें और इसी के तहत यहां पर पहली बार जो brics ग्रुप ऑफ नेशंस हैं उन्होंने एडमिट किया है उरुग्वे, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और बांग्लादेश को। और ये first batch of new members हैं। हो सकता है कि आगे चलकर यहां पर और भी मेंबर्स जोड़े जाएं और इसी को देखते हुए भारत की तरफ से जो नए न्यूली अपॉइंटेड मेंबर्स हैं उनका स्वागत किया गया। यहां पर आप देख सकते हो जो फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन हैं अरिंदम बागची, उनके द्वारा बोला गया है कि India welcomes Bangladesh, U A E और Uruguay as new members of BRICS New Development Bank family. ध्यान रखना, ब्रिंक brics का मेंबर नहीं बने हैं ये, ठीक है। brics तो आपका उसमें पांच ही देश रहेंगे, लेकिन brics के द्वारा ये जो bank बनाया गया है new development bank, उसके अंदर मेंबरशिप बढ़ी है, ठीक है। Expansion of membership will add value और इस तरह की चीजें यहां पर बताई गई हैं। और भारत की तरफ से बोला गया है कि यहां पर जो इमर्जिंग इकोनॉमीज हैं उनको काफी हद तक फायदा मिल सकेगा। तो यहां पर अगर हम बात करें new development bank के एक्सपेंशन प्रोग्राम की, तो जो स्टेटमेंट जारी किया गया उसके अंदर यह बताया गया है कि लेट दो हज़ार बीस से, मतलब पिछले साल से ही यहां पर जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स हैं उन्होंने bank को ऑथराइज कर दिया था कि किसी प्रकार का अगर आपको फॉर्मल नेगोशिएशंस करना है इस bank के एक्सपेंशन के लिए तो वो आप कर सकते हो। तो काफी काफी ज्यादा इसके ऊपर चर्चा चली कि क्या करना चाहिए, क्या न्यू मेंबर्स को शामिल करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, और फिर फाइनली सक्सेसफुल नेगोशिएशंस के बाद डिसाइड किया गया कि ये तीन जो नए देश हैं उनको इसका मेंबर बनाया जाएगा। और बांग्लादेश तो आपको पता ही है, देश के हमारे जस्ट पड़ोसी मुल्क है, लेकिन इसके अलावा यूएई की जब हम बात करें तो यहाँ पर जो अरब देश हैं इसमें आप देख सकते हो, यहाँ पर यूएई आपको दिख रहा होगा, पर्शियन गल्फ के जस्ट नीचे यहाँ पर है, और स्ट्रेट ऑफ होर्मुज आपको पता होगा यहाँ पर है। इसके अलावा अगर हम उरुग्वे की बात करें तो जो साउथ अमेरिका है उस कॉन्टिनेंट में आपको देखने को मिलेगा। और उरुग्वे एक छोटा सा देश है, यहाँ पर आप देख पाएंगे अर्जेंटीना और और जो आपका ब्राजील है उसके साथ इसकी बाउंड्री जुड़ती है। नदर्न साइड में एक और देश है जिसका नाम है पैराग्वे। तो ये आपको उरुग्वे देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है कि एक्सपेंशन क्यों किया गया, मतलब कुछ कारण होगा। देखिए आ, कोई भी bank हो या फिर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, उसकी महत्वता कब बढ़ती है? जब उसके अंदर और ज़्यादा मेंबर्स जुड़ते हैं, जब लोग जुड़ जाएंगे उसके साथ धीरे धीरे। आज यूनाइटेड नेशंस की महत्वता क्यों है, क्यों बार बार यूनाइटेड नेशंस की चर्चा होती है? क्योंकि पूरा विश्व ही एक तरह से आप कह सकते हो उसका मेंबर है, एक सौ तिरानवे कंट्रीज उसके अंदर शामिल है, राइट। तो उसी लिए उसकी महत्वता है। तो कहीं ना कहीं इसको देखते हुए यहाँ पर जो इमर्जिंग इकोनॉमीज का एक डेवलपमेंट इंस्टीट्यूशन बन सके, ग्लोबल स्टेज पर अपने आप को पोजिशन कर सके, ये new development bank कहीं ना कहीं इसी को देखते हुए इसकी मेंबरशिप को यहां पर बढ़ाया गया है। जहां तक इसके सिग्निफिकेंस की बात है, अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूं यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की, तो उसके मेंबरशिप को लेकर वहां के जो minister of state for finance affairs हैं उनके द्वारा बयान दिया गया कि एक नया स्टेप है ताकि जो यू ए ई का इकोनॉमी है उसको ग्लोबल स्टेज पे लाया जा सकेगा, उसको और ज्यादा महत्वता मिलेगी। इसके अलावा आपको यह भी समझना है कि यू ए ई की जब हम बात करते हैं तो जैसे दुबई हो गया, वहां पर जितने भी रीजन्स हैं वहां पर अलग अलग एमिरेट्स हैं, वहां पर आपको इंफ्रास्ट्रक्चर बड़ी मात्रा में देखने को मिलेगा। तो उनके पास काफी बड़ी कैपेबिलिटी है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हो गया, सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो गया, वो काफी हद तक आपको उन उस देश के अंदर देखने को मिलता है और इसका फायदा कहीं ना कहीं बाकी देशों को भी मिल सकता है। तो ये इसकी सिग्निफिकेंस हो जाती है। जहां तक उरुग्वे की बात है तो उरुग्वे का कहना है कि हम बाकी मेंबर्स के साथ यहां पर जो अपॉर्चुनिटीज हैं उसको लेने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर जो इंटरनेशनल इंटीग्रेशन है वो इससे अचीव हो पाएगा और साथ ही साथ जो क्रॉस बॉर्डर ट्रेड होता है, इन्वेस्टमेंट होता है, वो भी काफी अच्छे से हो सकेगा। इसके अलावा जो जहां तक बांग्लादेश की बात है तो मैं आपको बता दूं कि बांग्लादेश क्या के द्वारा जो बयान आया था, स्टेटमेंट आया था, उसमें उन्होंने यही कहा है कि अगेन बांग्लादेश की जो इकोनॉमी है उसको बूस्ट मिल सकेगा, क्योंकि इसके तहत क्या होगा कि बांग्लादेश को काफी हद तक जो प्रोजेक्ट्स हैं उसके अंदर फंडिंग मिल जाएगी, तो ये एक फायदा होने वाला है। जहां तक इनके मेंबरशिप की बात है तो देखिए यहां पर बताया गया है कि इनकी मेंबरशिप इफेक्टिव में तब आएगी, मतलब ऑफिशियली तो new development bank के द्वारा बोल दिया गया है कि मेंबर बन गए हैं, लेकिन इनकी इफेक्टिवनेस तब आएगी जब वो अपने अपने देश के अंदर डोमेस्टिक जो प्रोसेस होता है, जो कानून वगैरह होते हैं या फिर जो भी फॉर्मल लीगैलिटी है उसको कंप्लीट करेंगे और साथ ही साथ जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन है उसको साइन करने के बाद ये प्रॉपर तरीके से मेंबर बन जाएंगे। तो ये अभी तक इसकी न्यूज थी। जहां तक new development bank की बात है तो मैं बता दूं कि दो हज़ार चौदह में आपको याद होगा सिक्स्थ brics summit चल रहा था फोर्टलेजा में। फोर्टलेजा ये आपको मिलेगा ब्राजील के अंदर। तो वहां पर डिसाइड किया गया था इन पांच देशों के द्वारा कि एक new development bank बनाना चाहिए और इसीलिए आया था। इसका मेन काम अगर आप देखोगे तो यह है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें फंडिंग करना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के एफर्ट को और ज्यादा बढ़ाना, इसके अलावा जो अंडर सर्व्ड या फिर जो इमर्जिंग इकोनॉमीज हैं वहां पर ज्यादा डेवलपमेंट हो सके through innovation and cutting edge technology. इसकी वजह से कहीं ना कहीं ये जो brics का new development bank है वो बनाया गया था। इसका हेडक्वार्टर याद रखिएगा china के अंदर shanghai में है, कंफ्यूज मत कर लेना बीजिंग के साथ, बीजिंग एक अलग हो जाएगा, ठीक है। तो shanghai में इसका हेडक्वार्टर है। दो हज़ार अठारह में इनफैक्ट क्या किया गया था कि ये जो new development bank है इसको ऑब्जर्वर स्टेटस दे दिया गया था यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली में, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब देखिए ये जो bank, ये bank है ये क्या करता है कि पब्लिक हो, प्राइवेट प्रोजेक्ट्स हो, कोई भी प्रोजेक्ट हो, उस उसमें यहां पर फंडिंग देता है। कैसे देता है? जैसे लोन के माध्यम हो गया, गारंटी इसने दे दिया कि अगर इस प्रोजेक्ट में कुछ फेल होगा तो हम गारंटी लेते हैं, इक्विटी पार्टिसिपेशन हो गया, मतलब जो शेयर्स वगैरह बाई करना होता है वो भी ये करता है, या फिर अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स के माध्यम से भी यहाँ पर निवेश किया जाता है new development bank के द्वारा। और इसकी जो ऑथराइज्ड कैपिटल अगर आप देखोगे तो टोटल मिलाकर हंड्रेड बिलियन डॉलर देखने को मिलेगी। और हर एक मेंबर के पास सिर्फ वन वोट होता है, ध्यान रखिएगा, हर एक मेंबर के पास इसमें सिर्फ वन वोट होता है। जहां तक प्रेजेंट में प्रोग्रेस की बात है तो मैं बता दूं जब से ये bank बना है तो करीब अस्सी प्रोजेक्ट्स यहां पर फंडिंग दिया गया है new development bank के द्वारा, जिसकी टोटल वैल्यू अगर आप देखोगे तो it is around thirty billion dollar के आसपास। और इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि सबसे ज्यादा प्रोजेक्ट्स की फंडिंग अकेले भारत को मिली है। और अलग अलग सेक्टर में, चाहे ट्रांसपोर्टेशन हो, वाटर हो, sanitation, clean energy, digital infrastructure, ये सभी आपको देखने को मिलेगा। लेकिन रिसेंटली मैं आपको बता दूं कि यहां पर जो हमारे कॉमर्स मिनिस्टर हैं, आप देख सकते हो, उनके द्वारा चेयर किया गया था इस पूरे जो आपका मीटिंग वगैरह चल रहा था, तो भारत की तरफ से प्रस्ताव रखा गया कि brics का ये जो new development bank है इसके रिसोर्सेज को खर्च करना चाहिए फॉर स्ट्रेंथनिंग सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर। जो सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, जैसे कि हाउसिंग की फैसिलिटी हो गई, एजुकेशन हो गया, हेल्थ हो गया, उसको उसके ऊपर भी खर्च करना चाहिए, ऐसा भारत की तरफ से बोला गया है। अब देखते हैं कि क्या इसको अपनाया जाता है कि नहीं, बट ये अभी के लिए आपको देखने को मिलेगा। तो I hope कि इस वीडियो के माध्यम से जो भी प्रेजेंट में कॉन्टेक्स्ट था ये ये ज्वाइन करने का, वो आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए रिगार्डिंग एशियन डेवलपमेंट bank, ठीक है, ये भी हमने बात किया new development bank के बारे में, लेकिन एशियन डेवलपमेंट bank से रिलेटेड तीन स्टेटमेंट है, बताइए कौन सा करेक्ट होगा। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सिंपली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना है। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.